नमस्कार, मैं अनुष्रिभार्दो सुरागिलाल नीज चैनल में आपका स्वागत करती हूँ तो आए नज़र डाते हैं आज की कुछ मुखे खबरों पर आज़र प्रत्वी के पास से बुज़ेगा एस्टेरोइट एक किलोमीटर लंबा है एस्टेरोइट उलकपिन विश्वर के खगोल वग्यानिक रहेंगे सतर्ग आज कौंगे इसमें होंगे शामिल हर एक रावत तीन भाज पविदायक भी हो सकते हैं शावर अब खबरे विस्तार से पिछले 24 घंटों में करोना के 4,482 नए केस आये छे लोगों की मृत्यू हो गई और कुल 1,865 लोग ठीक हो गए चुनाफ कभी गुल बच चुका है और पार्टियों में दल बदल की राज नीती और उठा पटक जारी है आज प्रेस कॉंफरेंस करते हुए डॉक्टर रमेश पोकरियाल निशंक ने कहा बीजेपी अनुशासन वाली पार्टि है और जिस तरीके से प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी बहतर कारे कर रहेंगे हर अग रावत पर बोलते हुए निशंक ने कहा यह कारे करता अधारित पार्टि है व्यक्ति आधारित पार्टि नहीं है इसलिए किसी के आने और जाने का कोई फर्क नहीं पड़ता परिवारबाद की राजनीती यहां नहीं होती पार्टि का अनुशासन लगातार बना रहना चाहेंगे सम्वादाता मनोच कुमार के रिपकोड़ मैंने उमेशकाव से पूछा तो उन्होंने तुरंत का कि मेरी आधी कुछ पत्रकार मित्रों से भी बात हुई कोई सोच मैं तो कल्पना नहीं कर सकता बाते जनता पार्टे में हूँ बाते जनता पार्टे में ही रहूंगा तो कई बार क्या है जबर्दस्ती कुछ हैंसा परवेश बनाने के कोशिश होती है तो मैं ही सोचता हूँ कि हम इन छोटी बातों में कभी न उल्जे हैं न वो लजना चाहते हैं मौसम विशेशा के रोहित थपली आल ने बताया कि उत्राखेंट में 19 जनवरी से मौसम बिगड़ सकता है 19 और 21 जनवरी को बारिश बरवारी की संभावना है 21 जनवरी के बाद तेज बारिश हो सकती है सर मैं आपसे जानना चाहूंगा कल 19 जनवरी से बताया जा रहा है कि मौसम में एक बदलाव दिखाई देगा कि बारिश से भी रहने वाली है क्या कुछ मौसम विभाद की जानकारी है सर आज जो है 18 तारीक हो गई है तो आज तो उत्राखन में मौसम साफ हो कल से एक जो पस्चमी विख्षोप के कारण उत्राखन के जो आंतरिक जिले हैं खासकर कि उत्तरकाशी चमोली पिथोरागड रुदरप्रया वहां पे कहीं कहीं हलकी वर्षा की संभावना है तो यह एक्टिविटी उन्नीज वीश एक्टिविटी खासकर कि दो दिन तो आइसोलेटेट रहेगी हिस में वह जो है आंतरिक जिलो में उत्के बाद जो है 21 में भी जो एक्टिविटी 22 से जो है एक्टिविटी बढ़ेगी रेंफॉल की तो 22 तारीको उत्राखन के चल्डों जो है उसकी इंटैंसिटी जो है उत्राखन में सभी स्थान ओपर जो है बारिश और ब्रस देखने को मिलेगी जर इस फे ठंड का कितना अशर अटने वाला है बारिस और बरबारी को लेकर के उत्राखंड में देखिए अभी जो अगला सिस्टम आएगा और खास करके वो 22 से जो एफेक्स करेगा उत्राखंड को तो दिन के समय में क्योंकि बादल रहेंगे बारिश होगी तो उसकी वज़े से मैक्सिमम टेंपरेचर में कमी आएगी जि दिन के तापमाने उनमें गिरावट देखने को मिलेगी उसकी वज़े से जो ठंड बढ़ने की संभाव से जी चीक है सर बहुत बहुत धन्यवाद आपको आपका जानकारी देने के लिए काशिपूर कोतवाल मनोश रतूरी में बताया जिलादीकारी उधंसिंग्नगर के आदेश से हिस्ट्रीशीटर आरिफ पुत्र निवासी महल्ला अली खांगा थाना काशिपूर तथा हिस्ट्रीशीटर नाइम और बाबा पुत्र अब्दुलरह्मान निवासी महलला अगरीम 6 माह के लिए महोदे के आदेश से जिला बदर किया गया जिस पर कोथवाली पुलिस द्वारा निया मानुसार कारवाई की गई एवं 6 माहीने के लिए जिला बदर हेतु सुर्या बॉर्डर पर छोड़ा गया इन दोनों के बिलत हमने बैदानी कारवाई करते हैं इनको आज जिला बदर करवाया है जिले के बहार निका छोड़ दिया गया है पुरे छेतर में हम लोगों ने अलाउंस्मेंट भी किया है कि इस परकार का कोई भी गुंदा और आसामा जीक तर तो छेतर में नहीं गएगा कोरे की चलते बढ़ रहे सड़काथ सोवा अवेद कनन की रोग ठाम को लेकर काशिपूर कोतवाल मनोज रतूरी ने कुंदेशोरी चौकी में शेतर के स्टोन क्रेशा स्वामियों की बैठर की उन्हाने स्टोन क्रेशा स्वामियों को हिदाय देते हुए कहा कि सोर्योदर से पहले और संध्या के बाद खनन सामतरी नहीं खरी देंगे नदी पर इस बीच किसी भी प्रकार के खनन होने पर अभियोग पंजीकरित होगा तदा खनन में प्रयोग वाहन सरको पर नहीं इस वालवल पंजूर पर आप स्दोड़ माल लेना हैं लोग स्थीत में अधिक 9 कर्या स्थे कर द 365. यह सर आज कुंडेसरी चोकी में जो स्टोन क्रेसर स्वामियोगी मिटिंग आप ले रहे हैं इसका क्या करा रहा है इसका क्या करा रहा है थाथेबुर्ट खाना चेत्र में कुंडेसरी में हमारे पास करीब 12 प्रेसर आप इन दोगों के मेरे दौरा मीटिंग ली गई है इसमें इनको दाइद दी गई है कि शुर्यात से लेके और स्विले पे बीच में आपको किसी भी नगी खानम के माँ सामार को ने लेकर देवी और अपना खानम मेरी को किसी को देते भी है तो वो अंडर लोड रहे है और बैदा पठी है खरी जिंदगी मीटी मस्ती भरी जिंदगी चटखारों से बर जाए सारा अंतरमल देवरपन देवरपन की आलू भुजिया नॉटी नच्स मूंग दाल, कॉपकोंचिप्स, रसगुल्ला, माल पुआ अन मचमोर जिसे हर कोई मांगे मोर देवरपन स्नाच्स, नमकी पर जम कर हमला बूला, उन्होंने कहां कि जो नेतर राजनीती में अपने बच्चों को स्थापित करने का काम करते हैं, उनका कोई इमान धर्म और दल नहीं होता है मैं आपको पुष्वाद दिरहना चाहता हूँ, आने वाले इतिहास है मैंने आपसे पहले ही कहा कि जो लोग आरूप लगा रहा है, उनको बहीं पर बहुत होने के लिए जगर चाहिए नहीं चाहिए तो जो हमको 9 दिखता वो उनको 6 दिखता है तो वो बिरोध कहना आते हैं आच्छे जनता में किस बात पर जाएंगे वही बताओ आरोप भी उसी पर लगाएंगे जो बेदा को अब अरजी भरजी चलते प्रिते पर आरोप क्यों लगाएंगे वो मैं देखो भई वहां के बिदायक हूँ मंत्री हूँ आम जनता ने त्याव कर लिया है कि अरवें पांडो को पांच वी बार कम से कम 40,000 बोड़ते जिताना है तो उस पर आपको प्लगाने तो आएंगे यार विपक्षे लोग है उसको मैं क्या टिपड़ी करूँ उनके लोग बहुत से बड़े बड़े लोग बहुत बड़े बड़े लोग देखो भाई जो लोग अपने बीटी बीटा को इस्थापिस करना चाहते हैं उनका कोई इम सफाई कर्मचारी संग के बैनर तले अंदोलन के दौरान बर खास की गई सफाई कर्मी ने आज मेयर आवास के समक्ष जम कर हंगावा किया इतना ही नहीं नारा सफाई कर्मी मेयर के आवास तक आतना करने के लिए जा पहुची इस सूशना पर हलदवानी पुलिस में हड़ क मच गया और पुलिस ने मौकी पर जाकर उप्ट महिला को हिरासत में ले लिया बताया जाता है कि करीब चार मापूर विभिन मांगो को लेकर सफाई कर्मियों ने देव भूमी उत्रकर सफाई कर्मचारी संग के बैनर तले अंदोलन किया था इस दौरान हुई मार्पीट के चलते नगर स्वास्तिय अधिकारी हल्दवानी डॉक्टर मनोच कांटपाल ने आठ सफाई कर्मियों को ततकार प्रभाव से बरखास कर दिया नैनिताल जिला प्रशासन ने डॉक्टर्स फॉयू नाम के एक NGO से MOU किया है जिला अधिकारी नैनिताल के मताबिक जिले की 99 फी जितने भी कोविट मरीज भूम आइसलेशन में होंगे उनको यह टीम मेडिकल किट भी उपलत कराईगी इस पूरी प्रक्रिया का वर्ड रूम हल्दवानी के जीम कैम का डाले में बनाया जाएगा समवादादा सचिन गुपता के रिपूर्ट एंजियो है डॉक्टर्स फॉर यू करके इनके साथ M.O.E.U किया है तो डिस्टिक्न अनिताल में जैसा आप देख रहे हैं कि यहां पर हमारे जन्पत में खासकर कोविट के केसिस काफी बढ़ ले हैं लेकिन अच्छी बात ही है कि 99% हमारे जितने पेशेंट हम हॉम आइसोलेशन में है तो जितने भी पेशेंट हमारे या कोविट के पेशेंट हमा option में हें उनकी एक प्रपर मोनिटरिंग हो उनको सुपेर्ण से इनको कर सकें उसके लिए हम लोगों ने इनके साथ एक M.O.U किया है तो इनकी चौट टीमें जो हैं हल्दवानी के 20 किलोमेटर के रेडियस में जिसमें आपका हल्दवानी, मोटा हल्दू, आपका लाल कुआ और नैनी ताल के नीची वाला पार्ट कालर डूंगी और देरी-देरी हम पूरे डिलीक में इनके मादम से सारे मोनीटरिंग करेंगी जो आपका साथ सामनेड़ेस बनाते हुएए सबीश को üzए जिते हमारे हरे मोम और पेशेण्स उनकी प्रपार को करेंगे और इनकी पूरी टीम हैं, जिसमें डॉक्टर, नॉर्सिस बगर सामिल हैं, लगातार फ्रीक्वेंट अपने विजिट पे रहेंगी, और इन पेशेंटों को दवाईयों से लेकर, पल्स ऑक्सिमिटर से लेकर सारी चीज़ें ये लोग महिया कराएंगे, और एक वार्रूम, ए ये लोग स्टैब्लिस करने जा रहे हैं, जिसमें लगा था 24 गुंटे उसकी मॉनिटरिंग ये लोग अपने यहां से कर पाएंगे, जिस तरह राजे में कोरोना महमारी अपने पाँ पसार रही है, उसका असर पांच वाधाम करे जाने वाले जागेश्वर पर भी साफ नज जागनात मंदिर के पुचारी का मदभट ने कहा कि कोविट महमारी के मद्दे नजर नियम सक्त हो गए हैं, ऐसे में दर्शन के लिए आने वालों की संक्या बहुत कम हो गए हैं, महम रितिंजे मंदिर के पुचारी का कहना है कि मंदिर के अंदर जाज के बाद ही दर्शन की इजासत दी जा रही है। ऐसे में जागनात धाम के पर्यचन व्यवसाय प्रभावित हो रहा है। शाम की आर्टी भी कोविट के नियमों के तहत ही की जा रही है। समवादाता हिमन सिंग महरा की रिपोर्ट। अगिस्वरधाम जो 125 मेंद्रों का समूव है। यह बहुत जागरतर सितान है। आपकर जुदिलिंगा है। मैं अगिसमदार का वने। मकर संगरातिर के दिन इस सितान का बिश्रिस महत्तो होता है जो 4 जनुरी को रहता है। और भोले नाथ लगवाद पैसर 70 किलो रहता कमल्यां की घीए को कुफा में एक महा के लिए तप करते हैं। यह पूरान ग्यादर हमाना गया है। कुरुदा काल में पिछले वर्स की भाती अभी हम देखने में मिल रहा है कि अधिमेटर है। संदिक परस्तित्यों में सोंबा की रात कुमत होते हैं। वहीं एक दो वर्षिये पाड़ा की हालत कंभीर बनी हुई है। मृत भैसों में एक भैस वर्तमान में दूद दे रही है। तो ये चारा पानी खिला के आराम से इनको बांदा जग गया। साड़े साथ वजी करीब में। उसके बाद जब हम सुवेरे निकालने के लिए गए साड़े छे वजी। तो उसमें पहली नजर पड़ी कि मेरी पड़िया मिरतवस्थ हम पड़ी है। फिर मैं भैंस की तरफ नजर डाले तो देखा कि वह भी मिरतपड़ी है। उनके बीच में बड़ी पड़िया खड़ी थी। तो फिर मैं चिल्ला के भागा मैंने का कि अरे दोड़ो दोड़ो ये क्या हो गया है जानवनों को। फिर एक पड़र भी है तो उसको भी मैं देखा तो वो भी गंबीर अवस्था में रहा। इसमें तौम सर बहुत में बरिशान है और काथी हमारा च्छती हुआ है। आदर्श आचार सहिता के पालन में लालकवा पुलिस द्वारा अभियान चलाया जा रहा है। जिसके तैक लालकवा, SSI, गगन कामबोजवा उनकी टीम ने चेकिंग के दौरान एक शराब तसकर को बिना नंबर प्लेट के ओल्टो कार में ले जाते हुए 125 लीटर कच्छी शराब के साथ दिरफतार किया है। जिसमें आज पूरिश टीमदारा, SSI, इपक्रिष्ट पोस्के अमरा ही फास्टिक लुआरा, आज एक अभियोग्त को में अल्टो कार के से तहत, 125 लीटर अवैज सराब के साथ पकड़ा गया है। जिसमें आप योग पंजी करत किया है और माने नियाले में इमान प्राप्त किया जागी। UKD प्रत्याशी एडवुकेट हरीश चंड राहुल ने बताया कि भीमताल विदान सबा शेत्र के लगबख 50 प्रतीशत से अधिक शेत्र में दूर संचार पेजल साड़क विवस्ता पूरी तरह से चर्मडाई हुई है। प्रतीश चंड राहुल ने बताया कि आज भीमताल विदान सबा शेत्र में जा पेजल के समस्यत दिन प्रतीदिन हर ग्राम सभाओं में बढ़ रही है। अगरिया ग्राम सभा ग्वाला कोच में कर्मचारी लापरवा बने हुए हैं। काम करने को तयार नहीं है। वही बढ़ती टेकनलोजी के दौर में दूर संचार सेवाओं ने भी यहां की जनता का साथ धीर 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 छोड़ सा दिया है। यहां मैतानी शेत्रों में नौनी हाल घर बैठे ऑनलाइन शिक्षा करेंड कर रहे हैं। यहां मैतानी हुए हैं।